देखिए, पिछली वीडियो के अंदर अपन ने बात करी थी कि मार्केट किस तरीके से काम करता है, SL Hunting किस तरीके से की जाती है, ऊपर से मार्केट के अंदर जो लिक्विडिटी है बड़े प्लेयर्स उसको किस तरीके से ग्रैब करते हैं और उसके बाद अपने डायरेक्शन में लेके जाते हैं मार्केट को। उससे पिछली वीडियो के अंदर मैंने आपको अच्छी तरीके से समझाया था। काफ़ी लोगों को डाउट था कि यार इस तरीके से कैसे हो सकता है, मार्केट किस तरीके से काम कर सकता है, हमें और डिटेल में इसको सीखना है इस टॉपिक को। तो अब इस वीडियो के अंदर उसको और डिटेल में थोड़ा सा देखेंगे कि किस तरीके से अब आगे काम हुआ है मार्केट के अंदर। तो यहाँ पे जब मार्केट था तब मैंने वो आपको चीज़ बताई थी, जैसे कि यहाँ पे ये सब चीज़ें कि मार्केट एक रेंज के अंदर यहाँ पे फंसा हुआ था, उसके बाद ओपनिंग करी यहाँ पे, ओपनिंग के बाद जब यहाँ पे निकला और यहाँ पे जितने भी एसएल थे सारे के सारे एसएल इसने हिट करा के और मार्केट डाउन साइड में आ गया, मतलब आपके डायरेक्शन के दूसरी दिशा के अंदर आ गया। यहाँ पे डाउन साइड में आ गया, इसी लेवल के पास आके ना वापस से रिटेस्ट किया, फिर डाउन साइड में निकल गया। अब इतना मार्केट जब चला था तब मैंने वो वीडियो बनाई थी। अब यहाँ पे देखिए ये मार्केट का लो है। देखा, आपको अच्छी तरीके से समझना है इस टॉपिक को, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अगर आप इस चीज़ को अच्छी तरीके से समझ गए ना तो मार्केट की जो मूवमेंट है उसको आप ईजिली ट्रैक कर पाओगे। मार्केट यहाँ से गिरना स्टार्ट हुआ, रिटेस्ट किया डाउन साइड में, ये लो बना दिया मार्केट ने यहाँ पे। सेकंड क्या हुआ ना कि यहाँ पे काफ़ी लोगों का व्यू था कि मार्केट के अंदर इतनी ज़्यादा सेलिंग आई है, लोगों की जो यहाँ पे स्टॉप लॉस थे वो यहाँ पे शिफ्ट हो चुके थे सारे के सारे, अब एसएल थे वो यहाँ पे अवेलेबल थे। उसके बाद क्या हो रहा है कि देखो हो ही जाता है कि जिसको ट्रेलिंग बोलते हैं कि यहाँ से आप ट्रेल कर लो कि चलो एक लेवल मिल गया, यहाँ पे ट्रेल हो सकता है मार्केट। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे व्यू ये हो जाता है ना कि ये मार्केट चलो आप भूल जाओ, यहाँ पे अगर मार्केट ओपन होता है तो जैसे ही लो ब्रेक करेगा हम उसको तुरंत सेल कर देंगे, क्या पता मार्केट बहुत अच्छा मूवमेंट करने के लिए निकल रहा हो। यहाँ पे जैसे ही लो ब्रेक किया फर्स्ट कैंडल ने इसका, ये लो ब्रेक हुआ और यहीं से एसएल हिट करके सेम यही की यही कंडीशन, जैसे यहाँ पे एसएल हिट हुए थे सेम यही कंडीशन करके मार्केट अप साइड में निकल गया। उसके बाद क्या हुआ है, यहाँ पे जो एसएल अवेलेबल थे, यहाँ पे एसएल अवेलेबल थे सारे के सारे, आपको मैंने बता दिया कि ट्रेलिंग हो चुकी होती है यहाँ तक अपनी। यहाँ पे मार्केट ने चलो एक चांस दिया उनको कि सेलिंग आ जाए यहाँ पे, और लोग यहाँ पे एग्रेसिवली यहाँ पे शॉर्ट करने लगे, लेकिन हुआ क्या, मार्केट वापस अप साइड में निकला। यहाँ पे सेम यहाँ पे जैसे किया था वैसे के वैसे यहाँ पे लिक्विडिटी ली, सारी की सारी मार्केट डाउन साइड में निकल गया। अब देखो इजीली कितना मतलब मार्केट सेम ही सेम चीज़ों को फॉलो करता है। अब ये चीज़ें ऐसे हवा में काम तो नहीं कर रही, मार्केट के अंदर एसएल होंगे, मार्केट उनको लेने जा रहा है यहाँ पे बार बार। देखो अब आगे और देखते हैं इस सब चीज़ों को, इसको थोड़ा सा और आगे एक्सटेंड करते हैं। देखो हर एक मार्केट पे दिखाऊंगा मैं आपको कि मार्केट में सेम ही काम होता है। जैसे ये एसएल यहाँ पे गए, ये एसएल गए, उसके बाद क्या हुआ कि अब एसएल में मार्केट में जैसे यहाँ से सबसे पहले यहाँ से एसएल हिट हुआ था, यहाँ से जब अप साइड में निकला तो अब क्या हो गया कि जो एसएल थे अभी डाउन साइड में अवेलेबल थे मार्केट में। यहाँ पे जो एसएल अवेलेबल थे मार्केट में ये बड़ी सेलिंग आई, बड़ी सेलिंग आने के बाद यहाँ पे जो एसएल थे उन सभी एसएल को इकट्ठा कर लिया मार्केट ने, ले लिया। अब ज़्यादातर लोगों के चलो यार लो ब्रेक हो गया तो सेल करते हैं, काफ़ी लोग यहाँ पे सेलिंग की साइड में एंट्री की होगी उन्होंने। और उसके बाद क्या हुआ, मार्केट अगले दिन ओपन हुआ और ये अप साइड में निकल गया, यहाँ पे लो ब्रेक करके अप साइड में निकल गया। उसके बाद क्या हुआ, मार्केट के अंदर जो ये यहाँ पे ट्रेलिंग हो गई थी, यहाँ से जो ट्रेलिंग यहाँ पे हुई थी, ये देख रहे हो, ये वाली सेम यहाँ से ये ट्रेलिंग यहाँ पे हो गई थी, ये वाली ट्रेलिंग यहाँ पे सेम ये, यही काम यहाँ पे हुआ। यहाँ पे आया लिक्विडिटी ली मार्केट, ये चला गया वापस डाउन। आप देख रहे हो सिमिलरिटी देख रहे हो मार्केट के अंदर, और आपको इतना ईजी करके कौन समझा सकता है। अब इससे ज़्यादा इजी करके देखो, ये 15 मिनट का चार्ट ले रखा है मार्केट में मैंने बैंक निफ्टी का, आप इसको समझना अच्छी तरीके से। उसके बाद भी यही सब चीज़ें हो रही है। अब हाई क्या बन गया, हाई ये बन गया, यहाँ पे मार्केट ने गया लेकिन इसको ब्रेक नहीं कर पाया, तो इसका मतलब यहाँ पे जो एसएल थे वो हिट नहीं हुए हैं अभी, ये एसएल गए। फिर यहाँ पे एक बार डाउन साइड का मूवमेंट करके मार्केट फिर इसने इसको ब्रेक किया, ये एक, एक अपनी अलग कंडीशन हो गई। उसके बाद क्या होता है कि मार्केट में जब ये मूवमेंट उठा यहाँ से, मार्केट का व्यू क्या हो गया, ये ब्रेक कर दिया हाई, यहाँ से उठा है तो एसएल यहाँ पे अवेलेबल मिलेंगे अब आपको। अगले दिन मार्केट कहाँ पे ओपन होता है, यहाँ पे इस लो को ब्रेक करके जो एसएल थे सारे के सारे मार्केट ने फिर से खा लिए, मार्केट अप साइड में निकल गया। जैसे यहाँ पे इसने इसको ब्रेक किया, ये हाई ब्रेक हुआ, मार्केट ने वापस से यहाँ पे इतना मूवमेंट किया। अब देखो मैं आपको एक रीजन समझाता हूँ। यहाँ पे एसएल अवेलेबल का जो क्राइटेरिया रहेगा वो इस लेवल के आसपास रहेगा, लेकिन यहाँ पे बॉडी है मार्केट में, जो कैंडल्स की बॉडी है यहाँ पे, तो काफ़ी रिटेलर यहाँ पे घुसेंगे। ये देखो थोड़ा सा एडवांस हो जाता है, इसलिए ज़्यादा डीप में नहीं जाऊँगा ताकि आपको समझ में ना आए, इसलिए मैं अभी इसको थोड़ा सा सरफेस पे रख के ट्राई करूँगा कि आपके दिमाग में ये चीज़ें हिट करें। अब यहाँ पे देखो मार्केट में हुआ ये कि यहाँ से वापस से डाउन साइड में, और इसी लेवल से जो ये एरिया है इसी लेवल से वापस से मार्केट अप साइड में उठ गया। चलो ये तो बहुत ईजी हो गया। अब देखते हैं आगे मार्केट में ये जो सेलिंग आई आखिरी टाइम के अंदर, और फिर मार्केट में यही कंडीशन थी कि देखो काफ़ी ज़्यादा लोग है ना यही सोच रहे थे कि मार्केट के अंदर इसी लेवल से वापस से एक बार उठेगा रिटेस्ट करके, क्योंकि पीछे के टाइम में रेजिस्टेंस थे यहाँ पे, यहाँ से उठेगा तो हम यहाँ पे ऐसे लगा के इसको बाय करके कल के लिए लेके जाएंगे कैरी फॉरवर्ड, क्योंकि अच्छी खासी रैली करी है मार्केट ने बाइंग की साइड में। लेकिन हुआ क्या, हुआ ये अगले दिन ओपन हुआ इस हाई के पास और डाउन साइड में आया, और ये जो लो था यहाँ पे इसका एसएल खा के मार्केट में फिर से अप साइड में निकल गया। कितनी बार कर रहा है मार्केट वही वही चीज़ें। मैं आपको पीछे तक का पूरा मार्केट बैक टेस्ट करा सकता हूँ इसी तरीके से। कब समझोगे आप ये सब चीज़ें? आपका देखने का नज़रिया बदलना पड़ेगा थोड़ा सा आपको, जब थोड़ा सा मार्केट में आपको और अच्छी तरीके से समझ में आएगा। यहाँ पे और भी देख सकते हैं कंडीशन अपन। अब आप बोलोगे कि यहाँ पे तो एसएल हो सकते थे, यहाँ पे तो एसएल हो सकते थे, फिर एसएल यहाँ पे क्यों नहीं है? अब आप बताओ कि यहाँ पे मार्केट में कितने लोग होंगे जिन्होंने यहाँ पे डाउन साइड का ट्रेड लिया होगा या फिर डाउन साइड का ट्रेड लेके यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड करके गए होंगे। यहाँ पे पॉसिबिलिटी नहीं है क्योंकि मार्केट ने इतनी बड़ी रैली करी है, मार्केट में कॉन्फिडेंस नहीं आएगा डाउन साइड का यहाँ पे ट्रेड लेने के लिए, तो यही है, इसलिए यहाँ पे ज़्यादा ऐसा अवेलेबल नहीं है। इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा एक बार मार्केट ने एक बार स्पाइक ज़रूर मारी, लेकिन उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। अगले दिन मार्केट देखो आज का क्या मार्केट है, मार्केट ने यहीं पे ही काफ़ी कंटिन्यू काम किया। अब ये एक चीज़ दिखाता हूँ, ये मार्केट को समझने के लिए थोड़ा सा आपको मैं लेके चलता हूँ फाइव मिनट टाइम फ्रेम के अंदर। आपको अगर ये कंडीशन दिखाऊं तो कुछ याद आता है मार्केट आपको? ये मार्केट 2023 का मार्केट आपको याद आता है? 2023 में एक फरवरी को मार्केट में यही कंडीशन बनी थी, आप जाके एक बार चेक कीजिएगा। ओके, बजट वाला दिन था, उसमें आप फिफ्टीन मिनट पे जा सकते हो, लेकिन ये कंडीशन थोड़ी छोटी है। यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट में पूरा दिन यहाँ पे साइडवेज रहा, देखो साइडवेज था, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद क्या हुआ, मार्केट में ब्रेक किया, कितने लोग यहाँ पे एग्रेसिवली एंट्री करे होंगे, कितनी लिक्विडिटी आई होगी यहाँ पे। मार्केट अप साइड में गया, सारे जो ऑर्डर है ये कैच कर लिए बड़े प्लेयर्स ने, मार्केट को डाउन साइड में लिया है। बजट वाला दिन था एक फरवरी को, मतलब एक बार ऐसे हो रहा है, फिर अप साइड में जा रहा है और फिर ऐसे गिर जा रहा है। ये पूरी की पूरी लिक्विडिटी को ग्रैब करने का यही एक ईजी एक वे है यहाँ पे। और उसके बाद फिर साइड में, क्योंकि छोटा टाइम फ्रेम है तो फिर कोई इतना बड़ा इतना मैटर नहीं करता है, फिर इसी रेंज में वापस आके क्लोज करता है। देखो मार्केट में चीज़ें वही काम कर रही है। आप जैसे सोच रहे हो कि आप सोच रहे हो कि यार मैं कुछ स्पेशल हूँ, मेरे जो थिंकिंग है वो कुछ स्पेशल है, ऐसा नहीं है। यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो सिमिलर ही काम हुआ है। ये जैसे ये था, ये देखो सारी की सारी मार्केट ने लिक्विडिटी ली और उसके बाद मार्केट ने वापस से डाउन साइड में आ गया। यहाँ पे वही सब चीज़ें डाउन साइड में आया मार्केट। यहाँ पे काफ़ी लोगों के एसएल होंगे, हंड्रेड परसेंट होंगे यहाँ पे, क्योंकि आप सोच रहे हो कि यार ऑप्शन में कहाँ पे एसएल होंगे, फ्यूचर में सोचो आप, फ्यूचर का जो चार्ट जिन्होंने देखा होगा फ्यूचर के तो एसएल होंगे यहाँ पे। आप जो लोग कैरी फॉरवर्ड करके लेके गए होंगे यहाँ पे ऐसा लगाया ही होगा कि चलो डाउन साइड में निकलेगा तो यहाँ तक तो अपन होल्ड कर ही लेंगे मार्केट को। और चलो इसको थोड़ा सा और देखते हैं पीछे की साइड में चल के कि क्या ऐसा है वास्तव में। देखो यहाँ पे भी है, लेकिन मार्केट ने कोई रैली नहीं करी है यहाँ पे, तो इसलिए कोई एसएल का कोई मैटर यहाँ पे बनता नहीं है। हाँ बाकी यहाँ पे थोड़ी बहुत हंटिंग हुई है, लेकिन मार्केट में इतनी लिक्विडिटी यहाँ पे थी नहीं, तो यहाँ पे कोई बड़ा मूवमेंट आएगा ही नहीं, क्योंकि लिक्विडिटी के हिसाब से मूवमेंट आते हैं। जहाँ पे जितनी ज़्यादा लोग फंसेंगे वहाँ पे उतना बड़ा मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा। सिंपल यहाँ पे हुआ है, यहाँ पे काफ़ी लोग फंसे होंगे, फंसे हैं इसलिए ही यहाँ पे डाउन साइड में गिरा है मार्केट, क्योंकि पीछे की साइड में काफ़ी रैली करी थी। ये बजट वाला दिन था यहाँ पे। तो इसी तरीके से और पीछे चलते हैं, चलो थोड़ा बहुत और देखते हैं, आपको मैं और दिखाता हूँ। यहाँ पे भी पूरा का पूरा यही सिस्टम था कि मार्केट ने जैसे डाउन साइड में ब्रेक किया, अप साइड में निकल गया। और पीछे चलते हैं, चलो और पीछे देखते हैं, यहाँ पे लो ब्रेक हुआ, फिर अप साइड के अंदर निकल गया। पूरा का पूरा वही सब चीज़ें हो रही हैं कि भाई देखो यहाँ पे पूरी रेंज है कि अगले दिन मार्केट अप साइड में हुआ, पूरी पूरी लिक्विडिटी ली और डाउन साइड में निकल गया। ये यही सब चीज़ें समझनी है और इसलिए मैं आपको यही सब चीज़ें समझा रहा हूँ कि मार्केट को थोड़ा सा अलग वे के अंदर देखो। देखो ये वाला मूवमेंट, आपको ये चीज़ें मार्केट के अंदर क्या हुआ, सेलिंग आई यहाँ पे, सेलिंग के बाद ये जो ट्रेलिंग थी यहाँ से ट्रेलिंग यहाँ पे हो गई थी, फिर ये मार्केट वापस से गया और ये जो ट्रेलिंग थी यहाँ पे एसएल थे वो सारे यहाँ पे ग्रैब किए और उसके बाद मार्केट वापस से डाउन साइड में निकला। यहाँ पे फिर एक रेंज बनाई, रेंज बना के फिर डाउन साइड में निकला। यहाँ पे जो एसएल थे फिर यहाँ से जो मूवमेंट था वो एसएल यहाँ पे ट्रेल हो चुके थे इस वाले एरिया पे। अगले दिन मार्केट ने क्या किया, यहीं पे ये सारे के सारे एसएल लिए और डाउन साइड में निकल गया। सिमिलर चीज़ें हो रही हैं, सिमिलर, आप समझ नहीं रहे हो। और मैं आपको और समझा सकता हूँ, ये बहुत बड़ा टॉपिक हो सकता है क्योंकि जितना बैक टेस्ट करते चलेंगे इस चीज़ को उतना ही नई नई चीज़ें अपने पास निकल के आती रहेंगी और मार्केट इन्हीं चीज़ों पे काम करता है क्योंकि करना पड़ेगा, मजबूरी है मार्केट की, क्योंकि और कोई कैसे करेगा बताओ। जब विक्स कम होगी तो वो कुछ पैटर्न बना बना के आपको फंसाएगा और जब ये बड़े मूवमेंट होने होंगे विक्स ज़्यादा बढ़ जाएगी तब ये बड़े मूवमेंट करके इस तरीके से लिक्विडिटी लेके जाएगा। लेकिन लिक्विडिटी तो मार्केट को लेनी पड़ेगी और उसके हिसाब से और SL Hunting वही सब चीज़ें होती है। तो होप है कि जो कि मैं आपको समझाना चाहिए वो समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।